Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम एक दूसरे व्यूअर का जो इशू है उसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। ये इशू काफ़ी काम का इशू है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, एक व्यूअर का जो है क्वेश्चन ये था कि मैंने अपनी बाइक डिस्कवर एक सौ हंड्रेड सी सी के engine का काम करवाया दस हज़ार में, यानी इन्होंने दस हज़ार रुपये में अपने हंड्रेड सी सी गाड़ी का काम करवाया और गाड़ी बहुत ही बेकार लग रही है, लोड सही नहीं ले रही है, बार-बार गियर क्लच यूज़ करना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, इसके पीछे जो उन्होंने जो दस हज़ार में काम करवाने के बाद भी उनकी गाड़ी में परफॉर्मेंस इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि जो उनका मैकेनिक है उन्होंने सही काम नहीं किया है। ये तो क्लियर सी बात है, क्योंकि अगर आपके वाल का काम अच्छे से हुआ है, वाल की पॉलिश अच्छे से हुई है, वाल्व एयर टाइट है, पिस्टन आपकी पिस्टन रिंग का काम अच्छा से हुआ है, नया पिस्टन और नई रिंग डली है, आपके सिलेंडर को बोर किया गया है या फिर आपकी किट को चेंज किया गया है और आपकी हेड की पैकिंग अच्छे से की गई है, अच्छी क्वालिटी की यूज़ की गई है, तो फिर आपके कंप्रेशन का ख़त्म होने का कोई मतलब बनता ही नहीं है, गाड़ी भागेगी ही भागेगी। तो फ्रेंड्स, मेरे एक फ्रेंड के एक्टिवा में, मेरे फ्रेंड की गाड़ी में एक इशू आया था कि उसकी जो engine है वो सर्विस करा रहा था टाइम पे, उसका ब्रदर जो है टाइम से सर्विस करा रहा था। उसके बावजूद भी क्या हुआ, एक दिन सर्विस कराने के बाद उसकी जो जब गाड़ी लेके आया, अपनी एक्टिवा लेके आया, तो उसकी गाड़ी में से काफ़ी धुआं आने लगा एकदम से, जबकि उसकी गाड़ी अच्छी एवरेज दे रही थी, सब कुछ अच्छा चल रहा था। तो सर्विस कराने के बाद गाड़ी धुआं देने लगी। उसके बाद उसने उसी मैकेनिक को वापस ले जाकर दिखाया, गाड़ी के मैकेनिक का काफ़ी नाम है यहाँ पर, तो उसको वापस दिखाया। वो कहने लगा कि जी आपका cylinder piston का काम होगा, आपके सिलेंडर और पिस्टन घिस चुका है, काफ़ी काम होगा। तो देखा तो उसने engine ऑयल भी नहीं, engine ऑयल भी नहीं था उसके अंदर गाड़ी में, engine ऑयल भी बहुत खाने लग गई थी गाड़ी, इसलिए धुआं भी दे रही थी। तो फ्रेंड्स, ऐसा क्यों हुआ? फ्रेंड्स, होता ऐसा है कि देखिए, मैकेनिक्स ज़्यादातर, मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ मैकेनिक्स ऐसे होते हैं जो अपनी कमाई के लिए कस्टमर को बेवकूफ़ तक बनाना शुरू कर देते हैं। जबकि अच्छा मैकेनिक क्या करता है, अच्छा मैकेनिक अच्छा काम करता है जिससे उसके पास और भी ज़्यादा काम आने लगता है। पर जो बेकार मैकेनिक होते हैं वो क्या करते हैं, वो धोखाधड़ी से कस्टमर की गाड़ी में नुकसान करके या उसकी गाड़ी में कुछ इस तरह से नुकसान करते हैं कि कुछ दिनों बाद वो गाड़ी में प्रॉब्लम आती है, वो मैकेनिक के पास वापस आती है ठीक होने के लिए। उस टाइम पर वो अच्छा खासा लंबा चौड़ा बिल बना के दे देते हैं।
फ्रेंड्स, देखा जाए तो अगर आपकी गाड़ी में जो है, अगर आपकी गाड़ी में धुआँ वगैरह की प्रॉब्लम है, कोई वैसे कोई बड़ी नॉइस नहीं है, कोई बड़ा शोर नहीं कर रही है गाड़ी, तो फिर आपको टॉप एंड जॉब कराने की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें कि आपका cylinder head bore, cylinder head और आपके सिलेंडर बोर और पिस्टन रिंग का काम होता है। बाकी आपको कोई काम कराने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा आप टाइमिंग चेन अगर आपकी लूज़ हो गई है तो वो आप चेंज उसी टाइम रिप्लेस करा सकते हैं, बाकी उसमें ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपके जो सिलेंडर बोर की नई जो किट है वो तीन चार हज़ार रुपये की, तीन चार के आसपास मिल जाती है, कम में भी मिल सकती है, डिपेंड करता है आपकी जो कंपनी की, चाहे उषा श्रीराम का पिस्टन सिलेंडर हो या आपकी कंपनी का जो स्टॉक cylinder piston हो। तो फ्रेंड्स, आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो ही आप पूरे engine का काम कराएं, अदरवाइज़ नहीं कराएं। तो फ्रेंड्स, उस केस में क्या हुआ, मेरे फ्रेंड्स के स्कूटी के केस में क्या हुआ कि ज़्यादातर मैंने मैकेनिकों से बात की है, मैं कुछ मैकेनिक्स के टच में भी हूँ, तो उनसे मुझे पता चला है कि कुछ मैकेनिक क्या करते हैं, जब सर्विस करते हैं तो वो एयर फिल्टर निकाल के थोड़ी सी मिट्टी उठा के, हवा हाथ में मिट्टी उठा के और एक्सेलरेट करते हैं, तो क्या होता है, हवा खींचता है एयर फिल्टर से, एयर फिल्टर वो निकाल चुके होते हैं, उसमें थोड़ी सी वो मिट्टी छोड़ देते हैं। उस मिट्टी से क्या होता है, मिट्टी वो जाके सिलेंडर में चली जाती है और सिलेंडर को नुकसान पहुंचाती है और गाड़ी जो है धुआं देने लगती है। कुछ दिन कुछ दिनों चलाते ही वो धुआं देने लग जाएगी, आपका engine ऑयल खाने लग जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये ट्रिक की वजह से आपके जो मैकेनिक है वो आपकी गाड़ी में नुकसान कर देता है। अगर ऐसा होता है तो आप अपने मैकेनिक से पूछताछ कीजिए, उसको बोलिए कि भाई तूने ऐसा क्या किया है। तो फ्रेंड्स, अच्छा मैकेनिक होना बहुत ज़रूरी है, आपको अपनी गाड़ी की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये तो हो गई एक बात कि आपकी गाड़ी में मैकेनिक्स, कुछ मैकेनिक्स नुकसान कैसे पहुंचा सकते हैं, कैसे पहुंचाते हैं। सबसे पहले तो आपको एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि अगर गाड़ी में जब भी आप गाड़ी में काम कराएं तो आपको जो है ये जो ये जो सारी चीज़ें हैं, अगर आप टॉप एंड का काम करा रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपको जो है अपनी आंखों के सामने डलवानी चाहिए। जैसा कि क्या हो गया, वाल्व आपके सामने डलवाने चाहिए। अगर वाल्व की सीट काफ़ी कट गई है तो वो आपको चेंज करानी चाहिए, या आप चाहें तो पूरे हेड जी ही चेंज करा सकते हैं। सिलेंडर हेड भी पूरा कंपनी का मिल जाता है। और अगर वाल्व की ज़रूरत है तो वाल्व आप चेंज कराइए। वाल्व अगर काफ़ी ज़्यादा बैठ गए हैं, आपके हेड के अंदर काफ़ी घुस गए हैं तो आप चेंज कराएं। अगर वाल्व जो है सिलेंडर हेड, जो सिलेंडर की हेड के अंदर जो सीट होती है, वाल्व सीट होती है, अगर उसके ऊपर बैठ रहे हैं सही से तो आपको वाल्व को चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ जो है वाल्व गाइड को चेंज कराना होता है।
वाल्व अगर आपके हिल रहे हैं, आपके वाल्व हिल रहे हैं लेफ़्ट राइट, अगर अंदर बैठाने के बाद वाल्व थोड़े बहुत भी हिल रहे हैं, एक जरा से भी हिल रहे हैं, तो आपको वाल्व गाइड हमेशा चेंज करानी चाहिए। बिना वाल्व गाइड के वाल्व वाल्व चेंज कराने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको क्या-क्या काम कराना चाहिए? सबसे पहले जब आप आपकी गाड़ी धुआँ देती है या आप जो भी गाड़ी का काम कराते हैं, तो सबसे पहले तो आपको ओवर साइज़ पिस्टन ही डलवाना चाहिए। सिलेंडर को आपको बोर कराना चाहिए। सिलेंडर को आपको बोर कराना चाहिए, किसी अच्छे अच्छे मशीनिस्ट से बोर कराना चाहिए, अच्छे खराद वाले से बोर कराना चाहिए। या फिर आप अगर नई किट डलवा रहे हैं तो उसमें फ्रेंड्स मैंने काफ़ी सारे व्यूवर्स, मेरे व्यूवर्स ने मुझसे ये क्वेश्चन किया था कि क्या सर सिलेंडर बोर, नई किट लेने के बाद सिलेंडर बोर करवाना पड़ता है? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जब नया सिलेंडर आता है तो उसे बोर करवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। ये सिर्फ पैसा ठगने की आपके तरीके हैं, पैसा ठगने के काम हैं, अदरवाइज़ आपको बोर कराने की ज़रूरत नहीं होती है। कंपनी से जो सिलेंडर आता है, किट आती है, वो पहले से बोर होती है, पहले से वो पॉलिश्ड होती है और बिल्कुल सही साइज़ की होती है। उसमें बस आपको सीधा रिंग, पिस्टन में रिंग डालकर और आपको किट को असेंबल करना होता है। उसे बोर कराने की कोई ज़रूरत नहीं होती। बोर हमें किसे कराना पड़ता है, जैसे आपका सिलेंडर घिस गया है, धुआं देने लग गया है, उस केस में अगर आप नया पिस्टन डाल रहे हैं, ओवर साइज पिस्टन डाल रहे हैं, पॉइंट पच्चीस का, पॉइंट पचास का, पॉइंट पिछहत्तर का या एक का अगर पिस्टन डाल रहे हैं तो आपको बोर कराने की ज़रूरत पड़ती है, आपको बोर कराना ही चाहिए। दूसरी चीज़, काफ़ी सारे लोग, काफ़ी सारे जो है मैकेनिक क्या करते हैं, आपसे बोलेंगे कि मैं नया पिस्टन डाल रहा हूँ और नई रिंग डालूंगा, नया आपके सिलेंडर, सिलेंडर को बोर कराऊंगा। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे मैकेनिक क्या करते हैं, पिस्टन आपका वही रहता है पुराना वाला, वो आपसे वो क्या करेंगे, स्टैंडर्ड पिस्टन में, मान लीजिए आपका पिस्टन है पचास एम एम का, तो स्टैंडर्ड पिस्टन में पॉइंट पच्चीस की ओवर साइज बोर, पॉइंट पच्चीस की ओवर साइज रिंग डाल देंगे स्टैंडर्ड वाले पिस्टन में, और उसको थोड़ा सा घिस देंगे, उसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे, उसके अंदर गैप बना देंगे। घिसने के लिए इस टूल का यूज़ किया जाता है, पर वो क्या करते हैं, वो रेती फॉइल वगैरह लेके उसको घिस देते हैं और आपके नॉर्मल वाले उसी पिस्टन के अंदर चढ़ा देते हैं। इससे क्या होता है कि कुछ दिनों तो आपका कंप्रेशन बहुत अच्छा दिखाई देता है, आप भी खुश हो जाएंगे, गाड़ी को दौड़, गाड़ी दौड़ती है, गाड़ी को दौड़ाने में आपको मज़ा आएगा।
पर कुछ दिनों बाद, ज़्यादा दिन खुश होने की ज़रूरत नहीं है, उसमें तीन चार महीने बाद आपको वही प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, धुआँ देने लगेगी गाड़ी, जो आपका कंप्रेशन है वो ख़त्म हो जाएगा, पिकअप ख़त्म हो जाएगी गाड़ी में, एवरेज कम देगी। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, जो सिलेंडर का पिस्टन है, रिंग है, और जो भी ये काम है अपनी आंखों के सामने कराना चाहिए। दूसरी बात, उसके मैकेनिक, मेरे फ्रेंड के मैकेनिक ने क्या बोला कि आपका जो पिस्टन है वो दूसरी कंपनी का लाना पड़ेगा। हालांकि वो पिस्टन था, एक्टिवा का ही पिस्टन था, पर वो मैकेनिक ने बोला कि ये पिस्टन जो होता है, ये पिस्टन इसमें सेट नहीं हो पाता, तो आपको दूसरी कंपनी का उषा श्रीराम का पिस्टन लाओ। तो वो पागल बनाने वाली बात थी। किसी भी कंपनी का पिस्टन ले लीजिए आप, अगर वो पिस्टन आपकी गाड़ी के कंपेटिबल है, उसके ऊपर लिखा है आपकी गाड़ी के कंपेटिबल है वो, तो वो आपकी गाड़ी में चलेगा ही चलेगा। ये सिर्फ पागल बनाने वाली बातें हैं। अगर आप उस, उस पिस्टन के ऊपर आपकी गाड़ी के नाम लिखा है तो वो आपकी गाड़ी के लिए ही है। तो फिर भी चलो, उसके मैकेनिक कहने लगा कि ये जो सिलेंडर बोर है, किट ही चेंज होगी। अब किट चेंज करेगा तो उसका फ़ायदा होगा और किट में पैसा खाएगा। पर हमने क्या किया, हमने वहाँ जाके वही उषा श्रीराम का पिस्टन ख़रीदा, वही अपनी आंखों के सामने डलवाया और वहीं पे ही एक्टिवा को चालू किया और वहाँ पे जो है गाड़ी जो है फिर उसके बाद सही काम करने लगी। फ्रेंड्स, कुछ मैकेनिक एक काम ये भी करते हैं कि जब पिस्टन आपका चेंज करते हैं तो उस टाइम वो क्या करेंगे, थोड़ी सी मिट्टी लेके पिस्टन को गंदा करके और फिर आपकी गाड़ी में चढ़ा देते हैं। उससे क्या होता है कि आपकी गाड़ी का पिस्टन जो है साफ़ तो होता नहीं है, आपकी गाड़ी का जो पिस्टन होता है, मिट्टी होती है, वो सिलेंडर को खरोंच मार देती है, स्क्रैचेस मार देती है, जिससे कि आपकी जो गाड़ी का सिलेंडर है वो जल्दी घिस जाता है। इससे क्या होता है, मैकेनिक को क्या फ़ायदा है, मैकेनिक को ये फ़ायदा है कि आपकी गाड़ी के जल्दी जल्दी cylinder piston का काम आएगा और वो काम उसी मैकेनिक के पास आएगा और फिर वह मैकेनिक जो है उसमें अच्छे पैसे कमाएगा। तो आपको अपने पिस्टन जो है अपनी आंखों के सामने डलवाना चाहिए। रिंग हमेशा नए होने चाहिए। सेम पिस्टन के साथ में सेट आता है, इसका पूरा सेट सेट ही आता है हमेशा, इसके साथ के रिंग ही डलवाने चाहिए। बड़े ओवर साइज़ के कभी रिंग नहीं डालने चाहिए। अगर आप बड़े ओवर साइज़ के रिंग डालते हैं तो जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे, इस फोटो में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पिस्टन है और ये जो सिलेंडर है इससे काफ़ी दूर हो चुका है और जिसकी वजह से जो रिंग है इसकी, इसमें गैप आ गया है और ये प्रॉपरली कंप्रेशन नहीं बना पाएगा, सीलिंग नहीं बना पाएगा।
दूसरी बात, अगर आपकी गाड़ी जो है पचास साठ हज़ार चल चुकी है या एक लाख चल चुकी है तो आपको वाल के साथ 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 वाल गाइड भी ज़रूर चेंज कराने चाहिए। और वाल गाइड भी अपनी ब्रांडेड लें, कंपनी के लें, लोकल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लोकल की जो अंदर का जो बोर होता है, अंदर का होल होता है, वो प्रॉपर नहीं होता है। और जो इसकी क्वालिटी होती है, इसका जो मटेरियल होता है वो भी बेकार होता है, जल्दी घिस जाता है। तो इसलिए आपको कंपनी का ही वाल गाइड रिप्लेस कराना चाहिए। दूसरी बात आती है वाल की। वाल आपको जो है अच्छे से वाल पॉलिश कराना चाहिए और अच्छे से इसको बिठवाना चाहिए। हमेशा वाल सील भी चेंज करनी चाहिए, जब भी आप काम कराएं वाल सील ज़रूर चेंज कराएं। अब इसमें आपको जो सिलेंडर cylinder piston रिंग और पिस्टन, जो सिलेंडर का जो फेस होता है, यानी ऊपर वाला जो ये फेस होता है, इसको भी आपको थोड़ा सा पॉलिश कराना चाहिए, यानी इसको स्ट्रेटनिंग कराना चाहिए, इसको प्लानिंग कराना चाहिए। प्लानिंग कराने से क्या होता है, इसका जो हमारा जो engine होता है, ये हीट और कोल्ड होने की वजह से, ठंडा गर्म होने की वजह से इसकी जो सरफेस होती है वो ऊपर नीचे हो जाती है। ऊपर नीचे होने की वजह से ये जब इसके ऊपर हम सिलेंडर हेड को कसते हैं तो उसमें गैप बन जाते हैं, जो कि जहाँ से आपकी गैस या ऑयल वगैरह लीक होने लगता है। तो अगर आप सेम सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं तो एक बार खराद मशीन पे इसको हल्का सा, बिल्कुल बारीक सा हल्का सा इसको प्लेन करवा लेना चाहिए, हमें इसको फ्लैट कराना चाहिए, ताकि ये फ्लैट से फ्लैट सरफेस जुड़ेगी तो ही इसके बीच में जो इसकी पैकिंग है वो सही से दब पाएगी और प्रॉपर सील बन पाएगी। आपको जो जब आप अपनी गाड़ी का काम कराते हैं तो आपको ये इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि जो देखिए यहाँ पे आपको दो आपको दो गैस्केट नज़र आ रही होंगी। एक तो है splendor वगैरह की गैस्केट और एक है आपकी passion वगैरह की गैस्केट, passion प्रो वगैरह की गैस्केट। आपको यहाँ पे फ़र्क नज़र आ रहा होगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं ये छेद बड़ा है, ये बाकी के तीन छोटे हैं, ये वाला बड़ा है और यहाँ पे एक होल है। आप यहाँ पे भी देखेंगे, यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपकी इस वाले छेद में एक रबड़ की ओरिंग आती है। ओरिंग इसमें बिठानी पड़ती है क्योंकि इसमें से ऑयल फ्लो होता है। हालांकि दूसरी जो पैकिंग है इसमें आपको ओरिंग नज़र नहीं आ रही होगी, क्योंकि ये जो पैकिंग होती है ये खुद ही काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होती है, इसमें जो है कोटिंग चढ़ी होती है, इसमें ओरिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये खुद ही इतनी अच्छे से दबती है कि इसमें पैकिंग अच्छे से हो जाती है। दोनों तरफ कॉपर होता है। तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे होल बहुत बड़ा है।
तो फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि आपकी गाड़ी में जो हेड गैस्केट लगती है, आपको वही हेड गैस्केट अपनी गाड़ी में लगानी चाहिए, किसी दूसरी गाड़ी की कंपेटिबल हेड गैस्केट नहीं लगानी चाहिए। उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी का जो हेड है वो सही से बैठ नहीं पाएगा और ऑयल लीक होगा। तीसरी बात, मैंने कुछ मैकेनिक से, कुछ मैकेनिक के बारे में मुझे ये पता लगा था कि जो कुछ मैकेनिक है वो इसकी फ्लैटिंग, फ्लैटनेस तो कराते नहीं है, यानी इसको बिल्कुल प्लेन तो कराते नहीं है। तो इसकी वजह से क्या होता है, ऑयल लीक होता है। ऑयल लीक होने की वजह से क्या होता है कि जो है वे क्या करते हैं, वे इस वाली गैस्केट में हल्का हल्का जो है, हल्का हल्का जो है आपका सिलिकॉन लगा देते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत है। हज़ारों किलो का प्रेशर जो है वो एक सिलिकॉन नहीं रोक सकती, इसलिए सिलिकॉन का कभी यूज़ नहीं करना चाहिए यहाँ पर। ये बिल्कुल सेम ऐसे के ऐसी लगती है। ज़्यादा करें तो ज़्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम हल्की सी आपको ग्रीस की लेयर यहाँ पे हल्की सी ग्रीस जो है आप हल्का सा इसमें हल्की सी ग्रीस उंगली से लगा के मसल सकते हैं इस पर। उससे क्या होता है, थोड़ी बची खुची भी जो कोई स्क्रैच वगैरह होते हैं वो रुक जाते हैं, वहाँ से ऑयल लीक नहीं होता। और जब नेक्स्ट टाइम आप जो है सिलेंडर को निकालेंगे तो ये जो पैकिंग होती है आसानी से निकल आती है। तो फ्रेंड्स, आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पर ही उन्होंने engine का काम कराया है दस हज़ार रुपये में और फिर भी गाड़ी बहुत बेकार चल रही है। तो इनको मैं सजेस्ट ये करता हूँ कि आप अपने वाल को, अपने वाल की लीकेज चेक करें। दूसरी बात, वाल टाइट ना हो, वाल टैपेट क्लियरेंस आपको चेक करवाना है मैकेनिक से। तीसरी बात, आपको जो है किक मार के देखनी है कि गाड़ी की किक नए जैसी लग रही है या हल्का सा किक में दम कम है। तो आपको ये चीज़ें चेक करानी है। प्रेशर आपको, कंप्रेशन आपको गाड़ी का चेक कराना है। अगर कुछ दिक-, कुछ भी दिक्कत आ रही है तो जिस इन मैकेनिक को आपने दस हज़ार रुपये दिए हैं उसकी किसी भी बातों में नहीं आना है। आप उनसे बोलो, भाई मेरी गाड़ी का कंप्रेशन ठीक करो, मेरी गाड़ी में दम नहीं आ रहा है, आपने क्या-क्या जो चीज़ डाली है उसको सही से चेक करो, दोबारा से फिटिंग करो, मुझे नहीं पता। अगर वो कहता है आपके और पैसे लगेंगे तो कहो कि भाई नहीं, मुझे और पैसे नहीं देने हैं, मैं पहले ही पैसे दे चुका हूँ, मेरी गाड़ी ठीक ठीक करो। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले जब भी आप अपनी गाड़ी का हेड का काम कराते हैं या कोई भी काम कराते हैं, देखिए engine है, engine में कोई भी गलत पार्ट डलेगा, गलत तरीके से असेंबलिंग होगी तो वो ज़िंदगी भर आपको रुलाएगी, आपके पैसे खर्च कराएगी। तो जब भी आपको गाड़ी का काम कराना है तो आपको हमेशा अपनी आंखों के सामने कराना है। कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी के पार्ट डालें।
मैकेनिक के भरोसे ना रहें, खुद पार्ट खरीद के लेके आएँ और मैकेनिक को बस लेबर चार्जेस देने की कोशिश करें। मैकेनिक के हाथों कोई पार्ट ना खरीदवाएँ, क्योंकि मैकेनिक क्या करेगा, सौ रुपये की चीज़ को पाँच सौ रुपये की में बताएगा और बोलेगा, लोकल पार्ट डालेगा, इसलिए मैकेनिक के चक्कर में नहीं आना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको समझ में आया होगा आपको जब भी engine का काम कराना है तो क्या-क्या काम कराना है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।